चलो जो आपका टार्गेट है वो एक मंजील है और वो मंजील है सिंपल सा फंडा है मान लो ये टार्गेट आपका 100 किलोमेटर दूर है अगर आप यहां हो अगर आप दोड रहे हो जल्दी पहुंच जाओगे दोड नहीं रहे चल रहे हो थोड़ा लेट पहुंच जाओगे चल नहीं रहे तो रेंग रहे हो थोड़ा और लेट पहुंच जाओगे पहुंच जरूर ऐसा नहीं है कि हाँ अगर आप यहीं खड़े तो कभी ना पहुंच सकते दूसरा कारण ही होता है आप भटक जाओ आप या तो यहां खड़े रहो आपको काम यभी कभी नहीं मिलेगी या भटक जाओ अपने रास्ते से कभी यहां गए, कभी वहां गए कभी उसका मेसेज आ गया कभी उसने ब्लोक कर दिया कभी डिप्रेशन में आ गए उसने एक मेसेज करके ब्लोक क्या किया, जिंदगी विरान लगने लगी जिंदगी से वो क्या गई कि एक ही गाना नजराया जिंदगी की तलास में मोत के कितने पास आ गए, अरे जिंदगी तो target था ना आपका ठीक है जिन्दगी में सब कुछ होना चाहिए अच्छी बात है दो लोगों का इखटा selection हो जाए तो ज्यादा अच्छी बात है वट ऐसा कमी होता है तो इसलिए दो लोगों के चक्कर में ना रहें अपने उपर focus करें अगर आप अपने आप से प्यार करेंगे तो दुनिया आप से प्यार करेंगे इसलिए आपका focus सिर्फ और सिर्फ target पर रहे target पर होगे तो अच्छी बात है ठीक है वरना उसकी साधी हो जाएगी और गाड़ी का सिसा उतार के पूछेगी अभी भी coaching ले रहा है